अगर आपको मेरा रेसिपी पसंद आए तो प्लीज प्लीज मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें आपसлеखते हैं मिर्च फ्राइब कैसे बनाते हैं 14 मिर्च लीए हैं हरी मिर्च एक छोती चमच हल्दी की एक छोटा चमर दनिया कि स्वाद के लसानमा में एक चोटा चमर मीर्च कलर के लिए और एक निम्बू। चलिए अप गैस आउन करते हैं पैन गरम कर रहे हैं मिर्च फ्राइ के लिए मिर्च फ्राइ करने के लिए मिर्च को चीरा लगाएंगे ऐसे बीच से इसको दो टुकरा में भी काट सकते हैं देखिए मिर्च को चीरा लगा लिए हैं दो टुकरा में गुच मिर्च ऐसे रखेएं Pao एसे भी रख सकते हैं एप पूरा भी चीर के ऐसे काट सकते हैं चलिए अब फ्राइ करते हैं पैन गरम हो चुका था इसमें अंदाज से दो तेल गर्म हो चुका है एक से दो मिनिट हो चुके हैं हलका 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 लाल हो चुका है इसमें साला मसाला डाल देंगे अब को मिला लेंगे अब इसको ढखके दो मिनिट के लिए बनाएं देखिए दो मिनिट हो चुका है अगर आपको ज्यादा कूर्कूरी पसंद है फ्लासा और लगा लेंगे देखिए अब मिश हो चुका है अब इसमें निम्बू डाल देंगे आधा निम्बू डाल देखिए अब अब इसको सर्व करेंगे मिर्च को निकाल ली है देखिए आपको अगर चाट मसला पसंद है इसमें चाट मसला डाल सकते हैं देखिए कितनी डिलिसियस लग रही है आप इसे रोटी के साथ चावल के साथ खा सकते हैं अगर घर में कुछ ना हो कोई सब्जी पसंद ना हो तो आप मिर्च फ्राइब बना सकते हैं कैने कैने को बनी अगर बना सकते हैं कैंजे ना हो अगर जयकर सकते ही आप तो vaccines को वित्धले तणिए छोग ट। कि में आहिए यो, बना सकते हैं